हेलो दोस्तो मैं टेक्निकल देव आप लोग के लिए नियू वीडियो लिखा है हूं सबसे पहले मैं आपको यह बता दू कि वीडियो में बहुत से तीन ऐसे पॉइंट में किलियर करने जा रहा हूं जिसमें आपको lifetime gate की जो problem होती है वो दुबारा नहीं होगी पहला नंबर यह है कि gas kit की कैसे लगाते हैं और उसकी setting कैसे करते हैं और दूसरी चीज है कि gate जो आपका निकल जाता है तूट जाता है उसे repair कैसे करते हैं और तीसरा चीज यह बताऊंगा कि आप क्या गलती करते हैं जिससे आप जो gate है वो सड़ जाता है क्या करें कि जो फ्रिच की लाइब हो बनी रहे तो आप देख रहे हैं कि आप सबसे पहले जो पहला question में killer करूंगा कि जो gas kit होता है अगर वो गरम पानी डालने के बाद भी lose नहीं होता है तो उस condition में क्या होता है यह change ही होता है तो सबसे पहले आपको क्या गरना है इसकी लंबाई और चोड़ाई आपको नाप लेना है और अगर आप मेरी वीडियो पे आए है तो प्लीज चलको subscribe कर ले क्योंकि आपको कु पूरा देखें क्योंकि बहुत से ऐसे point में killer करूँगा ताकि आप एक अच्छे technician बन सकते हैं अगर आप इस line में है तो so guys आप देख रहे हैं कि यह panasonic का फ्रीज है और इसके अंदर जो gas kit है वो हम नहापे नया लाए है लेकिन फर्क क्या है कि यह panasonic का company का नहीं मिला है क्य होने के बाद बहुत से लोग यह बोलते हैं कि सरम इसको gas kit लगा तो लेते हैं लेकिन यह चिपकता नहीं है तो यह भी मैं इसको killer करूँगा सो GUYS आप देख रहे हैं कि हम जो gas kit है इसको यहाँ पर लगा रहे हैं और ना पर रहे हैं कि हमारा कहां से इसको काटना है और कहां से इसको joint करना है क्योंकि यह gas kit है वो बहुत बड़ी आ रखी है और gas kit लगा नहीं लगता तो जो इनका फरीज जो चल रहा है वो अच्छी cooling करेगा और जो इसके अंदर आइस व.डर जम रहा है वह सब नहीं जमेगा तो उस condition में क्या है आप देख रहे हैं कि सबसे पहले आपको क्या करना है इसकी एक कोने से इसको लगाते हुए आपको नीचे जाना है और क्या करना है हाथ से टाइट ऐसे करके विल्कुल habit चिपका चिपका के हाथ को टाइट ताइट डबा दबाकर इसको आप लगाना है ऐसा नहीं है कि कहीं से यह ऊबडा खावडा हो और यह और फिट कर रहे है तो उस condition में क्या होगा कि यह आपका set नहीं होगा और set नहीं होगा तो यह जो इसका magnet है वो नहीं बन पाएगा क्योंकि इसको बिल्कुल plane चाहिए होता है कहीं से भी over- downward नहीं होना चाहिए और आप देख रहे हैं जैसे आप वीडियो में इसको मियाँ पे बिठा रहे हैं आपको भी इसी प्रकार से बिठाना है, और मैं आपको एक चीजे और बतादू, कि बहुत से लोग ये बोलते हैं, कि Sir क्या होता है कि हमारा जो gate है, वो निकल जाता है, उसके बाद कोई भी से पानी में निकालता है तो जो गेट है हमारा हाथ में आ जाता है तो आप देख रहे हैं कि यहां पर लगा रहे हैं तो मैं थोड़ा सा आपको यह कोश्चन केलर करता हूँ तो guys, सबसे पहले आपको क्या करना है जब आपका gate टूटता है तो वो दोई condition से टूटता है क्यूंकि जो पानी है पानी बाहर आता है और इसके कारण क्या होता है कि gate जो है उसके नक्के गल जाते है और जो आपका gate है वो खराब हो जाता है तो ये चीज मैं आपको इस वीडियो में कीलर करूँगा और आप देख रहे हैं कि हमने इसको एक तरफ से ये लगा दिया है अब हम क्या करेंगे इसके जो खाने हैं उसको निकाल लेंगे लेकिन अगर आप इस गेट को बाहर निकाल लेंगे तो उससे क्या हो कि और अच्छे तरह से सैटिंग हो जाएगा तो जिसकी इंदर यह समानोवान रखा है या फिर बोतले वेगरा रखी है आप इसको निकाल ले जब आप इसको निकाल लेंगे तो और गेट को उपर से खोलने का तरीका में बताऊंगा और इस बात आपको बाहर निकालना है सबसे पहले आप देख रहे हैं कि हमें इसको यहाँ पर ना पर रहे हैं कि हमें यहाँ पर कितना रखना और कितना कटिंग करना है क्योंकि जब तक gate बाहर नहीं आएगा तो उस condition में क्या होगा कि हम अच्छे से इसको नहीं लगा पाएगे और अच्छे से लगाने के लिए हमें gate को बाहर निकाला पड़ेगा और gate को जब बाहर निकालेंगे तो हम इसको अच्छे setting करेंगे और वापस से फिर इसको यहाँ लगाएंगे क्योंकि ऐसे क्या होता है कि setting नहीं आपा रहे क्योंकि रवड हमारी बड़ी अगर आपकी रवड जह से माती है तो इसको ना खूले क्योंकि इसको आप खोने में गे्याइगे तो ज्यादा काम बढ़ सकता है और अगर आप इसको खोला-खाली करेंगे तो यह मैं इसको यहां पर ऐसे लगा रहे हो और ध्याना कि विल्कुल आपको दवाOR दपा करने लगाना कहीं भी ये ऊना नहीं होना पर नहीं होना चाहिए जब तक यह बन पायगा तो इस चीश को आप't चैनल पर देते हैं लाइक भी करते हैं लेकिन आप सब्सक्राइब यह नहीं करते हैं क्योंकि आप लोगा कुछ नहीं जाएगा अगर आप हमसे जुड़े रहेंगे तो बहुत से टॉपिक की वीडियो आपको मिलती रहेगी और आपकी नॉलेज बढ़ती रहेगी नहीं तो आप बहुत से चैनल सब्सक्राइब करते हैं मैं यह नहीं कहूंगा लेकिन आप इस चैनल को सब्सक्राइब करेंगे तो आपको ही फाइदा होगा और आपकी जो नॉलेज है वह बढ़ेगी यूकि मैं बहुत से टॉपिक पर नई-ई-ई-वीडियो ऐसी लेकर आता रहता ह च्यूकि बहुत सब्सक्राइब करने के यह च्यूपिक होता है तो यह चीज़िए आपको द्यान ना और आप देखरें है कि हमने यह चारो तरह से इसको लगा रहे है और लगाने के बाद क्या है कि हम इसको फिर गेट्स को यह खोले था वैसे लगा लेंगे और इसको आप देखेंगे कि यह चिपक रहा है कि नहीं चिपक रहा है जब तक गेट इसका प्रॉपर बंद नहीं होगा तो कूलिंग अच्छी नहीं मिलेगी तो यहां पर बिल्कुल चिपकारने के बाद आपको यहां पर यहां पर अच्छी क्वालिटी का होना चीए और आप देख रहे हैं कि हमने इसको आपस में मिला लिया और हम यहां पर यह यह लगा रहे हैं बिल्कुल अच्छे से से्टिंग से दबात देना है तब ही यहहां पर // यहाँ पर गेट है थोड़ा सा ओपर भग रहा है तो आप मैदा जो पतमुस है तो आपका बहूं को यहाँ करेदे लो है पूरा तरीके से यह हमने लगा दिया पूरा तरीके टरेंगे बंद करेंगे तो जब यह नया नया लगाएंगे तो यह थोड़ा सा कम मैगनेट बनाओगा और लिजा और दूसरे क्वेक्षण यह है कि जब यह ट्रे के अंदर से पानी टबकता है तो किसी लोगों को यह टूट जाता है यह गरता है यहां का पानी जो है रहता है जहां आपका गेट रहता है तो वहाँ पानी जागे जंग लगता जाता है और फिरिच को धोए बहुत कम धोना नहीं चाहिए फिरिच को हमेशा ध्यान दे और आप देखेंगे कि यह नीचे है नीचे जो कुंड़ा लगता है जहापे जहापे गेट लगता है तो किसी किसी क्या होत बाद उसमें क्या करेंगे छेट कर देंगे और छेट करने के बाद जो स्कूरू बगरा है आप उसमें वहाँ पर लगाएंगे तो जो आपका गेट जो है वह सैट हो जाएगा और मैंने इसकी वीडियो बना भी रखा है कि गेट कैसे लगाए तो इस चीश को आपको ध्यान पर और एक लाइक करने के लिए हम यह सारी वीडियो बनाते हैं सो वाइस नेक्ट वीडियो मिलते हैं तब तक के लिए जाहिन